ओन दैसपर 24 के डिजिटल मीडिया में आप सभी दर्सकों का हार्दी स्वागत है साहे बंजिले के समहरनाले के समक्चे संक्त किसान समयरक सिमिती के द्वारा अनसर्वे लेंड एवं अन्य मुद्धों को लेकर के विसाल पर दसन किया गया इस दवरान वहाँ पर हजारों की संख्या में लोग सामिल हुए जहां लोगों ने बताया कि साहे बंजिले के तटिये छेत्रों में जो लोग निवास करते हैं उनकी जमीन अनसर्वे है जिसके कारण यहां के युवाओं का जाती आई निवास प्रमान पत्र नहीं बन पा रहा है हम लोगों के यह एक बड़ी समस्या है लगतार सरकार और प्रसासन गोल मूल रवाईया अपनाते हैं आगे उन्होंने कहा कि जो अनसर्वे लेंड है और इसी अनसर्वे लेंड के कारण जो है बिजेपी और उनसे जुले जो पाटियां है वो हम लोगों को बंगला देशी के रूप में संबोधित करते हैं और यह एक महत्पुर्ण बिंदू है सरकार इस जमीन का सर्वे कराए और हम लोगों की जो मौली का दिकार है जो हमारी मांगे है उनको पूरा करें आगे क्या कुछ नेताओं ने बताया है देखे पूरा विडियो इस साहिब गंगा से साहिब गंगा से शुरू कर उद्वा तक राधानगर तक 80 किलोमेटर एरिया में अनसर्वेक्षित जमीन पर लोग बशे हुए हैं पिछले दिनों इनकी रशीद मिल रही थी मलगुजारी रशीद मिल रही थी इन्हें जमीन का म्यूटेशन होता था इनका जमीन का रेश्टी होता था पच्चों को जो है उनको जाती परमानपत्र निवास परमानपत्र आई परमानपत्र मिल रहा था भले ही निवास परमा के अंदोलन कर रहे हैं उसी कड़ी में जो है जिला में उसका जो है धर्ना प्रदसन हो रहा है और तीन मांग है पहली मांग है कि अनसर्वे जमीन का सर्वे करना होगा उनको जो है जमीन का माली का नहाग देना होगा दूसरा है जमीन का रजिस्ट्री करना होगा तीसरा है जम बास नहीं मिल रहा है इने देना होगा मामला बहुत संगीन है इस दौर में हमारे देश में बहुत सारूर कानून बदल गए लेकिन 200 साल पहले अंग्रेजियों के समय बना हुआ कानून जो अलूभियन डेलूभियन एक्ट है उस एक्ट के तहथ में स्ट्रीम से जहां बिट् में इन बुद्दों को जो है कहीं उठाया नहीं गया इस बुद्दे को लेकर के बात नहीं हुई इस बुद्दे को लेकर के कानून बदलने की बात नहीं हुई है हम लोग मांग करते हैं कि जिस दंग से आज हमारे देश में कानून बदल रहा है IPC CRPC कानून बदल गया एविडेंस एक्ट बदल गया यह सारी बदल गया लेकिन आज जो है यहां का डेमोग्रेटिफिक जो चेंज हो रहा है और उसमें इनका जो अधिकार है यहां का जो मिट्टी से जुड़े हुए है और इस छेत्र में जो आदमी किसान आनाज पैदा करते हैं इस आनाज से यह साहिब गंज जेला के लिए भरपेट आनाज पैदा करता है इस छेत्र से लेकिन इस छेत्र के लोगों के लिए सरकार की कोई चिंता नहीं है सरकार चुप बैटी हुई है और अफसर जो है कभी कुछ बोल रहे हैं कभी कुछ बोलते हैं पिछले दूरों यहां के डिसी चलू कर देंगे लेकिन जहां चलू हुआ यह स्थिति है कभी बोल रहे हैं कि यह तो होने वाला नहीं है लेकिन सवाल है यहां की जनता है यहां की जनता लड़ाई लडएगी इनके पास कागश नहीं होगा और लगातार जिस दन से मेडिया में प्रचार हो रहा है पिछले देशी घुषपैटिया तर्गेट कर रहा है कि ध्यारा चेतर में जो लोग बसे हुए है यहीं लोग उसका टार्गेट है और हम लोग खुल करके इसका बिरोद कर रहे हैं यह गलत पामिना करके सरकार इस दिसा में जाहिए ज़रा चेतर में आप जो है इनक्वारी कीजिए अगर पक्रे जाते हैं उसको सजा दिए क्यों आप लगातार पिचार कर रहे हैं मेडिया को भी हम कहेंगे मेडिया बंदू से कहेंगे कि आप जो है सरजमेन में इसकी जाच करके देखिए पता लगाईए इस सही माने में अंसर्वे में बैटे हुए लोग बंगलादेशी है कि देखिए यह को भी में रहे जाच करके देखिए是的